Hello everyone, welcome to Saroj Mishra's YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग मुक्त शिक्षा विद्यालय, ये सेंट्रल गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन है और इससे वैकेंसीज आई हुई हैं, ज़बरदस्त वैकेंसीज हैं, काफ़ी अच्छी वैकेंसीज हैं। नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स जिनमें भर्ती होगी वो है 26 26 डिफरेंट सब्जेक्ट्स में Resource Person या आप कह सकते हैं कंटेंट राइटर या इसे अलग अलग पोस्ट का नाम जो है ना कई सारा अलग अलग रखा गया है, लेकिन क्वालिफिकेशन एक ही है। तो चलिए देख लेते हैं। और इसमें एक और अच्छी बात यह भी है कि एग्जाम भी नहीं होंगे सिलेक्शन के लिए, इंटरव्यू से भी नहीं गुजरना होगा, सिर्फ एकेडमिक क्वालिफिकेशन के बेसिस पर मेरिट लिस्ट बनेगा। मेरिट लिस्ट में अगर नाम आ जाता है तो आपकी सिलेक्शन हो जाती है। एग्जामिनेशन या फिर एप्लीकेशन के लिए कोई फीस भी नहीं देनी है। Salary around fifty thousand per month होने वाली है। बाकी डिटेल्स आगे वीडियो में चेक करेंगे। सब्जेक्ट्स की लिस्ट लिस्ट जिसमें वैकेंसी है या जिनमें वैकेंसीज हैं वो है Asami, Bengali, biology, chemistry, commerce, computer science, economics, education, English, environmental studies, financial studies, Hindi, history, library science, management science, management studies, mathematics, physics, political science, psychology, Punjabi, Sanskrit, statistics, Tamil, Telugu, Urdu and zoology. ये टोटल 26 डिफरेंट सब्जेक्ट्स हैं जिनमें वैकेंसीज हैं। ये वैकेंसीज जो हैं कहाँ से एडवर्टीजमेंट रिलीज हुई है वो चेक कर लेंगे। Distance of department of distance and continuing education, मतलब स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग, मुक्त शिक्षा विद्यालय, campus of open learning, Delhi विश्वविद्यालय के अंतर्गत आता है। अगर यूनिवर्सिटी ऑफ delhi या दिल्ली विश्वविद्यालय की बात करें तो ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, इसलिए मैंने लिखा था कि सेंट्रल गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन है। सेंट्रल यूनिवर्सिटी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, इनकी फंडिंग जो है सेंट्रल गवर्नमेंट करती है। तो यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के अंतर्गत आने वाले कई सारे कॉन्स्टिट्यूएंट कॉलेजेस हैं, ओपन लर्निंग के भी कॉलेज एंड स्कूल्स हैं। तो स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग से ये वैकेंसी रिलीज़ की गई हैं और इसमें टोटल 11 पेजेस हैं। कुछ और भी अलग अलग टाइप के वैकेंसीज हैं, लेकिन फिलहाल इस वीडियो में हम फोकस करेंगे content writer and academic content writer and academic counsellor, resource person, guest faculty ये बुला रहे हैं। दूसरा एक और है स्किल ट्रेनर, टेक्निकल इंटर्नर, ये बाद में दूसरी वीडियो में कवर करेंगे क्योंकि ये स्किल बेस्ड है। तो कंटेंट राइटर की पोस्ट है जिसे एकेडमिक काउंसलर भी बुला रहे हैं या फिर Resource Person भी बुला रहे हैं या फिर Guest फैकल्टी भी बुला रहे हैं। अब इसमें क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, सब्जेक्ट्स आपने देख लिए, टोटल 26 विषय हैं जिनमें वैकेंसीज हैं। दिल्ली में जॉब रहेगी, दिल्ली में ही जो है ना क्योंकि स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग है तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि ऑनलाइन या ऑफलाइन मोड में आपको जो है सेशंस भी देने हो सकते हैं। चलिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करेंगे। delhi में ही जॉब लोकेशन रहेगी, ऑफ कोर्स ऑनलाइन भी देना हो सकता है या ऑफलाइन देना हो सकता है क्लास आपको। इसमें एसेंशियल क्वालिफिकेशन जैसे असिस्टेंट प्रोफेसर की होती है वैसे रखी गई है। मास्टर डिग्री रिलेटेड सब्जेक्ट में 55% या अबव मार्क्स के साथ है। इसके बाद अगर साइंस सब्जेक्ट है तो सी एस आई आर नेट या फिर यू जी सी नेट या फिर अगर पी एच डी भी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे पी एच डी भी है तो वो भी एप्लीकेशन कर सकेंगे। वर्क एक्सपीरियंस डिजायरेबल में रखा गया। डिजायरेबल का मतलब मैंडेटरी नहीं होता है, एक्सपीरियंस तो ठीक है, नहीं है तो कोई बात नहीं है। और चलिए अभी देख लेते हैं और क्या चीज़ें मांगे जा रही है। रेम्यूनरेशन, रेम्यूनरेशन कुछ इस तरीके से रखते हैं कि जो पहले मैंने गूगल किया और देखा, यहाँ पर तो इन्होंने रेम्यूनरेशन या सैलरी डिक्लेयर नहीं की है, पर लेक्चर बेसिस पर पेमेंट करते हैं जिसमें 2000 से लेकर 4000 रुपये तक पर लेक्चर पेमेंट की जाती है। अब समझे पूरे महीने में ट्वेंटी फाइव डेज भी वर्किंग डेज होते हैं, उसमें दो दो क्लास भी आप लेते हैं तो काफ़ी अच्छी अर्निंग हो जाएगी। मिनिमम मैं बता रही हूँ फिफ्टी थाउजेंड मिनिमम सैलरी आपकी होने वाली है मंथली। इसमें क्लास कब लेना रहेगा? हॉलीडेज़ के दिन लेना होगा, गेस्टेड हॉलीडेज़ के दिन आपको जैसे लेक्चर बेसिस पर पेमेंट करेंगे तो जहाँ जहाँ खाली लेक्चर्स मिलेंगे तो उन लेक्चर्स में जाके आपको लेना होगा, लेक्चर डिलीवर करना होगा। वीकेंड पे लेना हो सकता है या वीकडेज में इवनिंग टाइम में, मतलब जो भी फ्री टाइम रहेगा, फ्री टाइम होता है वीकेंड, फ्री टाइम होता है वीकडेज में शाम का वक्त, या फिर हॉलीडेज के दिन आपको एक या दो घंटे के क्लास जाके लेना होगा। तो जो बहुत बड़ी बात नहीं है, अगर एक या दो या तीन घंटे का आप क्लास लेते भी हैं पूरे आ, सेशन में, जब जब छुट्टियां हैं या शाम में जाके या फिर वीकेंड्स पे जाके, तो भी आपकी forty fifty thousand rupees per month salary बनती है। अब यहाँ पर ये लिंक दी हुई है, फिलहाल मैंने एक बार अटेम्प्ट किया इस पे एप्लीकेशन करने का, लेकिन थोड़ा प्रॉब्लम आ रहा है। तो अगर ज़्यादा कैंडिडेट अप्लाई करें, जैसे ये फॉर्म पेज ओपन हो गई, लेकिन मैंने जैसे इसमें नया New रजिस्टर करके साइन अप here करके किया तो अभी जो पासवर्ड है वो जनरेट नहीं हुआ मुझे। इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम आए तो आप लोग इसमें जो कंप्लेन का कोई नंबर होगा तो उस पर कंप्लेन कर सकते हैं या फ़ोन करके बता सकते हैं कि रजिस्टर नहीं हो रहा है प्रॉपर। और अगर हो जाता है रजिस्टर तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आप रजिस्टर कर पाए हैं। चलिए अब इसमें क्या-क्या मांग रहे हैं। The online applications received will be screened and thereafter the shortlisted candidate will be informed about the interaction schedule via email. तो बस एक इंटरेक्शन होगा वो, वो आ, कि मतलब आपका क्या इंटरेस्ट है वगैरह। तो ऐसा कोई प्रॉपर टेस्ट नहीं है, प्रॉपर कोई इंटरव्यू भी नहीं है। हाँ, ऑफ कोर्स हायर करने के पहले एक इंटरेक्शन तो ज़रूर रखेंगे, तो वो ऑनलाइन हो सकता है और For this purpose, candidate must bring original testimonials, a copy of their application form and recent passport size photograph. तो आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जब भी बुलाया जाएगा इंटरेक्शन के लिए, एक ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपको सेट लेके जाना है। टेंथ ऑनवर्ड जितने भी पासिंग सर्टिफिकेट है, मार्कशीट है आपकी, आइडेंटिटी के लिए, आइडेंटिटी प्रूफ के लिए आप आधार कार्ड, पैन कार्ड या जो भी आप कैरी करना चाहें, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ एक या दो रखें। और जो आप एप्लीकेशन करेंगे उसके हर पेज की प्रिंट या जो भी लास्ट पेज आपको प्रिंट लेने का, स्क्रीनशॉट, ये सारी चीज़ें कैरी करेंगे आप। टीएडीए नहीं दिया जाएगा। तो ये हो गया स्किल ट्रेनर के लिए एक अलग से वीडियो बनाई, इसमें भी काफ़ी सारे स्किल्स हैं देखें इसमें, लेकिन स्किल बेस्ड है, तो ये जिनके पास ये स्किल्स रहेंगे वो अप्लाई कर पाएंगे, स्किल वालों के लिए अलग से बना दिया जाएगा। तो यहाँ पर 26 विषय में आपको content writer, resource person, guest faculty के तौर पर अगर काम करना है, चलिए अब तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अब इसको आप देखेंगे कहाँ पर, इसकी लास्ट डेट क्या है। देखिए लास्ट डेट इन्होंने डिक्लेयर अभी तक नहीं की हुई है। लास्ट डेट में इन्होंने क्या बताया कि एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में जब पब्लिश होगा, तो अभी तक एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में पब्लिश होता हुआ दिखाई नहीं दिया है। एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में जब पब्लिश होगा तो उसके 15 डेज के अंदर आप जो है लास्ट डेट रहने वाली है। तो अभी इसकी लास्ट डेट है मेरे हिसाब से, अगर इसकी डेट देखेंगे तो 18 जुलाई दिया हुआ है, लेकिन अभी तक इन्होंने एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में पब्लिश नहीं किया है, तो ये देख लेते हैं। फर्स्ट पेज में लास्ट डेट इन्होंने नहीं दिया है, सेकेंड में इन्होंने एसेंशियल क्वालिफिकेशन, तो थर्ड पेज में जहाँ पे इन्होंने लिंक दिया है वहां पर बता रहे हैं कि last date of submission of online application is two week from the date of publication of the advertisement in employment news. Employment news में अभी तक आया नहीं है, तो आप अप्लाई करके देखें। और ये ऑफिशियल वेबसाइट पर आप कैसे लोकेट कर सकते हैं, ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इस ऑफिशियल वेबसाइट पर आप आएंगे, नीचे थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो नीचे स्क्रॉल डाउन करने में इंपॉर्टेंट नोटिसेज और इन्फॉर्मेशन में आपको बहुत ध्यान से देखना है, तो जो पहला नोटिस दिखाई देगा आपको, नीचे थोड़ा स्क्रॉल करते हैं, ये देखिए यहाँ पर है advertisement for content writer, skill trainer and technical term interns. 26 जुलाई को ये यहाँ पर अपडेट, uh, ये डेट डाल रहे हैं, तो इसी डेट से आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर आएंगे सबसे पहले, और तेजी से स्क्रॉल अप हो जाएगा, शायद आपको दिखे भी ना, इसलिए बहुत ध्यान से आपको देखना होगा। लिंक जो है आपको इसी यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को नीचे तक स्क्रॉल डाउन करके चेक कर लें, लिंक आपको मिल जाएगी।